नमस्कार दोस्तों, आप सबों का मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। मैं आज आप लोगों को दोस्तों क्षेत्रमिति पढ़ाने वाला हूँ। मैंने दोस्तों क्षेत्रमिति के दो बेसिक क्लासेज जो है बता दिए थे आप लोगों को। मैंने ये पढ़ाया था, ये बेलन वगैरह जो पढ़ाया था दोस्तों, फिर मैंने शंकु पढ़ाया था, ठीक है दोस्तों, शंकु पढ़ाया था, ये एल ये एच, ये मैंने ये सारे बेसिक क्लासेस। फिर मैंने आप लोगों को गोला पढ़ाया था, स्फेयर पढ़ाया था दोस्तों, ठीक है। फिर मैंने आप लोगों को हेमीस्फेयर पढ़ाया था, ठीक है दोस्तों, हेमीस्फेयर पढ़ाया था दोस्तों, ठीक है, हेमीस्फेयर पढ़ाया था, ठीक है दोस्तों, ये अर्धगोला पढ़ाया था, ठीक है दोस्तों, और मैंने ट्रायंगल पढ़ाया था दोस्तों। फिर मैंने वर्ग स्क्वायर, मैंने सारे चीज़ें जो बेसिक चीज़ें होती है मैंने वो सब चीज़ें पढ़ाया था दोस्तों। आज मैं आप लोगों को दोस्तों बेसिकली जो है इनके यूज़ करना बताता हूँ। मैंने तो पहले आप, आप लोगों को सब बेसिक क्लासेस बेसिक चीज़ करवा दी, अब जो है मैं इन लोगों इन फॉर इनको जो है इनके फॉर्मूले को मैंने यूज़ करना सिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों फॉर्मूले से नहीं होगा, आप लोगों को क्वेश्चन बनना आना चाहिए। तो मैं आज चलिए आप लोगों को दोस्तों फॉर्मूला को यूज कैसे करते हैं, अप्लाई कैसे करते हैं। चलिए दोस्तों मैं आज आप लोगों को इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीवीआई होने वाली है। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए आज की क्लास हम MENSURATION की जो पार्ट थ्री क्लासेज है क्षेत्रमिति की वो हम स्टार्ट करते हैं। मैं ये दोस्तों ये टेंथ क्लास की जो है टेंथ क्लास के लिए दोस्तों MENSURATION टेंथ क्लास का है, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों तो क्या करते हैं, क्वेश्चन वन की शुरुआत करते हैं। तो पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को दोस्तों बताया था कि ये हमारा क्या है, सिलेंडर है, बेलन है, ये ऊपर में दो वृत्त हैं, आप लोगों को पता होगा, ठीक है, दो वृत्त हैं, ठीक है। चलिए ये हमारा बेलन का ऊंचाई हो गया, एच आ गया, ठीक है। अब ये हो गया वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, ये हमारा त्रिज्या, ये हमारा त्रिज्या हो जाता है, ठीक है। मैंने आप लोगों को पिछली पिछली वीडियो में बताया था आप लोगों को। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ दोस्तों। चलिए इसका वक्र पृष्ठ का अगर क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल अगर पूछा जाएगा तो क्या करेंगे, टू पाई आर एच हमारा इसका फॉर्मूला। और संपूर्ण पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल अगर हमसे पूछा जाएगा दोस्तों तो क्या करेंगे, टू पाई आर एच और प्लस दोनों वृत्त का जो है जोड़ देंगे, pi r square plus pi r square, तो क्या हो गया two pi r h plus two pi r square और two pi r into r plus h. ये हमारा फॉर्मूला आ जाएगा। संपूर्ण पृष्ठ का जो क्षेत्रफल आ जाएगा two pi r into r plus h. ये तो मैंने समझाने के लिए आपको लिख दिया दोस्तों। ये टू पाई आर एच में क्या करेंगे, ये वृत्त का क्षेत्रफल और ये वृत्त का क्षेत्रफल ऐड करेंगे तो हमारा संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। वक्र पृष्ठ इसको कहते हैं, संपूर्ण पृष्ठ पूरा हमारा इसको आ गया। अगर इससे आपको आयतन पूछ लिया जाएगा तो आप क्या करेंगे दोस्तों, आयकन आयतन अगर आपसे पूछ लिया जाएगा तो पाई आर स्क्वायर एच, ये हो गया हमारा आयतन का फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आयतन मतलब वॉल्यूम, ठीक है। इस तरह से आप निकालेंगे दोस्तों। चलिए मैंने आपको फॉर्मूला हिंट दे दिया, तो चलिए हम कुछ क्वेश्चन को ले लेते हैं। बेलन में कुछ क्वेश्चन को इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है करवाता हूँ मैं, क्योंकि इससे एग्जाम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। MENSURATION से ही बहुत ज़्यादा सारे सारे चैप्टर जो है आप लोगों के इम्पोर्टेंट है। चलिए MENSURATION भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। चलिए ये हमारा कोई बेलन है, ठीक है दोस्तों, ये हमारा कोई बेलन है, ठीक है। चलिए हमको ये एच है, ये आर है। चलिए दोस्तों हमको बेलन का जो है आयतन क्या दे दिया गया है, वॉल्यूम, वॉल्यूम दे दिया गया है बेलन का आयतन, ठीक है दोस्तों। बेलन का हमको आयतन वॉल्यूम हमको दे दिया गया है, ठीक है दोस्तों। बेलन का जो आयतन है हमको दे दिया गया दोस्तों पचहत्तर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है दोस्तों, पचहत्तर सेंटीमीटर क्यूब। और इसका जो है क्या है, हमको त्रिज्या दे दिया गया दोस्तों, क्या त्रिज्या दे दिया गया है, त्रिज्या हमारा दे दिया गया है सात सेंटीमीटर। तो अब हमसे क्या पूछा जा रहा है दोस्तों, इसका ऊंचाई ज्ञात करें। ये जो हाइट है बेलन का, यहाँ से यहाँ जो देख रहे हैं आप, यहाँ से जा, यहाँ से यहाँ देख रहे हैं, ओपी जो है, ओपी हमसे हाइट इसका बेलन का पूछा जा रहा है। तो मैंने बताया दोस्तों बेलन का जो आयतन होता है भी बराबर क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, होता है, आप लोगों ने पढ़ा है पाई आर स्क्वायर एच बराबर, मतलब ये बेलन का आयतन हो गया पाई आर स्क्वायर एच। तो चलिए हमारा भी क्या दे दिया गया दोस्तों, यहाँ पे भी दे दिया गया है पचहत्तर, कोई दिक्कत दोस्तों, भी हमारा पचहत्तर सेंटीमीटर क्यू दे दिया गया है। क्यू क्या है दोस्तों, एक यूनिट है, वॉल्यूम में हमेशा क्या होता है, क्यू होता है। चलिए पाई का वैल्यू हमारा बाईस बट्टा सात होता है, कोई दिक्कत दोस्तों। आर का वैल्यू हमारा सात है, तो सात गुने सात, ठीक है, एच का वैल्यू हमको फाइंड आउट करना है, तो ये सात से ये सात हम काट लेंगे, ठीक है दोस्तों। अब हमारा एच चाहिए, एच निकालने के दोस्तों इस तरफ ले आएंगे, तो चलिए हमको पचहत्तर में क्या करेंगे, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत। ये हमारा एच इतना सेंटीमीटर निकल आएगा। चलिए नहीं दिख रहा होगा, अब दिख रहा है दोस्तों। चलिए चलिए एच निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, पचहत्तर को क्या करेंगे बाई ये सात सात तो हमारा कट गया, ठीक है दोस्तों, तो सात दूनी चौदह, तो चौदह सात दूनी चौदह एक पंद्रह, मतलब बाईस और सात को गुना करेंगे दोस्तों कितना आ जाएगा एक सौ चौवन। पचहत्तर में एक सौ चौवन से डिवाइड करेंगे, पचहत्तर में एक सौ चौवन से डिवाइड करेंगे तो हमारा चला आएगा, ऊंचाई चला आएगा बेलन का। इस तरह से आप निकाल लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन और देख लेते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन ये रहेगा दोस्तों, अगर हमारा दे दिया रहे पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्या दे दिया रहे, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये हमारा कोई बेलन है दोस्तों, ठीक है। मैं आप लोगों को फॉर्मूला यूज करवाना सिखा रहा हूँ दोस्तों, आपको क्वेश्चन भी मैं उस पर आधारित, ये एच है हमारा, ये आर है, ये देखिए दोस्तों ये वृत्त का तो त्रिज्या है, ये भी ऊपर में ही वृत्त है, मैंने अभी आप लोगों को बताया, ठीक है दोस्तों। अब हमारा क्वेश्चन क्या है दोस्तों, क्वेश्चन है हमारा, चलिए यहाँ पे हमारा क्या है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब एरिया, यहाँ पे वक्र पृष्ठीय, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब एरिया जो है हमारा दे दिया है कितना दोस्तों, एरिया जो दे दिया गया है हमारा दोस्तों, यहाँ पे लिख दीजिए बयालीस सेंटीमीटर। हमारा जो इस ये जो बेलन है, बेलन का एरिया हमारा वक्र पृष्ठ, ठीक है दोस्तों, वक्र पृष्ठ मतलब इतना, एक सिलेंडर को जो है दोस्तों दोनों ऊपर वाला नीचा नीचे छोड़ के सर्किल छोड़ के दोस्तों ये वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना दे दिया गया। और यहाँ पे हमारा इसका ऊंचाई जो ऊंचाई जो दे दिया गया है दोस्तों वो सात सेंटीमीटर दे दिया गया। तो हमसे क्या पूछा जा रहा है, इसका त्रिज्या निकालिए, बेलन का त्रिज्या निकालिए। तो त्रिज्या हमसे फाइंड आउट पूछा जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, हमको पता है बेलन का जो होता है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है दोस्तों, अभी मैंने आप लोगों को बताया टू पाई आर एच, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो क्षेत्रफल तो हमारा दे रखा है दोस्तों बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर और फॉर्मूला टू, पाई का वैल्यू तो आप लोगों को पता होगा बाईस बटा सात, आर हमारा निकालना है, एच हमारा कितना दे दिया गया दोस्तों, एच हमारा सात दे दिया गया है, कोई दिक्कत दोस्तों, एच हमारा सात दे दिया गया है, तो ये सात से सात हमारा कट जाएगा, कोई दिक्कत हो, ओहो सॉरी सॉरी, अब दिख रहा है दोस्तों बयालीस, देखिए टू तो टू है, पाई के बदले बाईस बटा सात, आर तो हमको निकालना है त्रिज्या, सात हमारा ऊंचाई हमारा सात दे रखा है, कोई दिक्कत दोस्तों। अब जो है हम आर का वैल्यू, ये सात से सात कट गया, आर का वैल्यू निकालिए, आर का वैल्यू निकाल लीजिए, आर बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों बयालीस, बयालीस बटा चौवालीस, ठीक है, बयालीस बटा चौवालीस। अब काट दीजिए दोस्तों, दो से हमारा कट रहा है इक्कीस और ये हमारा बाईस, मतलब त्रिज्या हमारा क्या हो गया इक्कीस बटा बाईस सेंटीमीटर। कोई दिक्कत दोस्तों, यही हमारा आंसर आ गया, त्रिज्या हमारा फाइंड आउट आ गया, ठीक है दोस्तों। चलिए इसी तरह हम बेलन पे जो है एक और क्वेश्चन ले लेते हैं दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बेलन पे और क्या बन सकता है। ये सारे क्वेश्चन मैं जो दोस्तों अपने हिसाब से आप लोगों को फॉर्मूला, जिससे कि सारा हमारा फॉर्मूला जो मैंने पढ़ाया है, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, सारे बेसिक जो है आज क्लियर हो जाएंगे आप लोगों को। चलिए ठीक है दोस्तों, चलिए ये हमारा कोई बेलन है। देखिए दोस्तों, अगर आपको फॉर्मूला बनाना आता है, फॉर्मूला बना के अगर आप समझ रहे हैं तो आप लोगों को तो आप लोगों का बेसिक क्या है, आप लोगों का मजबूत है। फॉर्मूला बनाना या मतलब फिगर बना के साथ आप लोगों को समझ रहे हैं तो इसका मतलब है आप लोगों को सब कुछ आता है। चलिए ठीक है, तो चलिए हम जान ले जान लेंगे पूर्ण बेलन का बेलन का पूर्ण क्षेत्रफल, ठीक है, पूर्ण क्षेत्रफल, संपूर्ण क्षेत्रफल, ठीक है, या मतलब कि ये सब क्षेत्रफल आ जाएगा। कितना दे रखा है दोस्तों, ये हमारा दे रखा है चौवालीस, ठीक है, चौवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर दे रखा है। और हमारा दोस्तों आर जो दे रखा है, आर अब हमारा दे रखा है, आर हमारा कितना दे रखा है दोस्तों, पाई दे रखा है, आई आर बराबर सात दे रखा है। और हमसे पूछा जा रहा है एच का वैल्यू, बेलन का ऊंचाई निकालिए, ठीक है, ये सेंटीमीटर। अब दोस्तों हमको बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है, बेलन का पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल या क्षेत्रफल दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, पूर्ण का मतलब पूर्ण हो ही जाएगा, पृष्ठीय लिखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों को। चौवालीस दे रखा है, ठीक है दोस्तों, दे रखा है। अब हमको पता है फॉर्मूला क्या लिखाया था मैंने, two pi R into R plus H, ये होता है। मैंने आपको फॉर्मूला क्या लिखा है दोस्तों, बेलन का पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल two pi R into R plus H. तो चलिए वैल्यू रख देते हैं, टू पाई का वैल्यू कितना दोस्तों, बाईस बट्टा सात होता है, आप लोगों को पता होगा पाई का वैल्यू बाईस बट्टा सात होता है, होता है ना। आर आर हमको सात दे दिया गया है, आर आर सात दे दिए, सात दे दिया गया तो सात प्लस एच, ठीक है, और ये हमारा चौवालीस, एच का वैल्यू निकालना है दोस्तों, ठीक है। तो ऊपर में मैं अब इनको मिटा सकता हूँ, कोई दिक्कत दोस्तों मुझे नहीं लगता आप लोगों को दिक्कत। चलिए नीचे में स्पेस नहीं है इसीलिए चलिए अब चलिए दोस्तों, अब जो है इसको जो है इस तरफ ले आएंगे तो हमारा सात प्लस एच बच जाएगा। देखिए दोस्तों दिमाग लगाने वाला है, ये सात प्लस एच छोड़ के और ये गुना में ऐसा रहा तो हम इसके बट्टे में कर देंगे। आप लोगों को पता होगा, आपने सब पढ़ाया मैंने सर, लीनियर इक्वेशन सब पढ़ाया, लीनियर इक्वेशन में ये सब दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। आप लोग वहाँ जाके अगर नहीं समझ में आ रहा तो वहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब ये सात से सात यहीं पे काटना लीजिए दोस्तों, क्या कोई दिक्कत। और ये बाईस दूना चौवालीस हो गया, ठीक है दोस्तों, तो चौवालीस चौवालीस कट गया तो हमारा ये एक हो गया। तो चलिए दोस्तों अब जो है हमारा एच का जो वैल्यू हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, एच का जो वैल्यू हमारा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, वन में से सात घट जाएगा माइनस, मतलब माइनस सिक्स हो जाएगा, कोई दिक्कत दोस्तों। इस तरह हमारा एक्स का वैल्यू, एच का वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस सेवन, ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत दोस्तों, एच बराबर माइनस सिक्स आ जाएगा। लेकिन दोस्तों देखिए माइनस सिक्स आता नहीं है, लेकिन दोस्तों क्या है, अगर डाटा इतना दिया रहे तो हमारा इतना आ जाएगा, कोई दिक्कत दोस्तों मुझे नहीं लगता आप लोगों को कोई दिक्कत होने वाली है, ठीक है दोस्तों। चलिए क्योंकि कभी भी हाइट जो है निगेटिव नहीं हो सकता है दोस्तों, क्या है इसीलिए। लेकिन क्वेश्चन है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो मैं आप लोगों को समझाने के लिए बता रहा हूँ। चलिए इसी तरह दोस्तों हम एक अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। चलिए इसी पे पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पे, ये हमारा हाइट है, ये हमारा आर है, ठीक है दोस्तों। चलिए तो क्वेश्चन एक और ले लेते हैं दोस्तों। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया गया है हमारा दोस्तों। चलिए संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमारा दिया गया है कितना, अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है, ठीक है दोस्तों, अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर दे दिया गया। आर बराबर हमारा दे दिया है कितना दोस्तों, दो सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। एच बराबर हमको निकालना है, ठीक है, एच बराबर हमको निकालना है, कोई दिक्कत दोस्तों मुझे नहीं लगता कोई एच बराबर निकालना है। तो चलिए हमारा जो क्षेत्रफल होता है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल वो क्या होता है दोस्तों, two pi R into R plus H, ठीक है। तो चलिए two pi R into R plus H is equal to हमारा कितना दिया है, अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर। अब चलिए हमको क्या निकालना है दोस्तों, एच निकालना है। चलिए यहीं पे हम कर लेते हैं, वैल्यू बाद में रखिए या पहले रखिए, कोई दिक्कत दोस्तों। आर प्लस एच निकाल लेते तो क्या है, अट्ठासी बट्टा टू पाई आर, तो टू, अब पाई का मैन वैल्यू कितना बाईस बट्टा सात, आर हमारा दे दिया है कितना दोस्तों, आर हमारा दो दे दिया गया है, ठीक है। चलिए अब बाईस से जो है इसको काट देंगे तो कटेगा दोस्तों, देख लीजिए कटने वाला है, तो चार से हमारा कट रहा है, ठीक है दोस्तों, क्या है कट रहा है, और ये फिर हमारा ये चार कट गया, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा कितना आ गया दोस्तों, ये सात आ गया, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों ये बाईस से कट गया चार पे, ये दो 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 चार ये कट गया, अब ये सात ऊपर चला गया तो ये सात हो गया। चलिए अब हमारा क्या है यहाँ पे दोस्तों, अब हमारा यहाँ पे क्या निकालना है, दो एच, आर तो कितना दो है, आर हमारा दो दिया गया है, एच हमको निकालना है, तो इतने, तो चलिए एच हमारा कितना हो जाएगा, सात में से दो निकल गया, ये हमारा एच बराबर कितना हो गया दोस्तों, हमारा पाँच। हाइट हमारा कितना निकल आया दोस्तों, एच यहाँ पे हमारा पाँच निकल आया, पाँच सेंटीमीटर, यही हमारा आंसर आ गया, कोई दिक्कत दोस्तों। चलिए दोस्तों आप लोगों ने समझ लिया किस तरह से पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं, किस तरह से वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, किस तरह से आयतन निकालते हैं। चलिए अब दोस्तों अब जो अगला जो है, अगला जो अगला जो हमारा है, आप लोगों ने बेलन पढ़ लिया। अब जो हमको क्या पढ़ना है दोस्तों, अब हमको शंकु, मैंने दोस्तों पिछले क्लास में आप लोगों को बता दिया था, इसलिए मैं शंकु के बारे में आज अभी नहीं बताने वाला हूँ, ठीक है दोस्तों। अभी मैं बताने वाला हूँ दोस्तों क्या, गोला, ये गोला। चलिए दोस्तों सही से फिगर बना लेते हैं इसका।
ये हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा गोला। गोला जो होता है क्या हमारा दोस्तों, गेंद के आकार का होता है, ठीक है। तो इसका मैंने आप लोगों को दोस्तों पिछले पिछले क्लास में आप लोगों को बताया था दोस्तों, गोले का क्षेत्रफल जो होता है वो दोस्तों क्या होता है, आप लोगों ने दोस्तों गोले का क्षेत्रफल पढ़ा था पिछले क्लास में, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। ये हमारा गोले का पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाता है, ठीक है दोस्तों, पूरे गोले का पूरा क्षेत्रफल। और उसके बाद गोले का आयतन पढ़ा था आप लोगों ने दोस्तों, गोले का आयतन कितना पढ़ा था, फोर बट्टा थ्री पाई आर क्यूब. मैं आपको याद दिला दे, दे रहा हूँ दोस्तों, लेकिन ये सारी चीज़ें पढ़ाई गई हैं, आपको याद होनी चाहिए। फिर दोस्तों मैंने आपको पढ़ाया था अर्धगोला, ठीक है दोस्तों, कटोरे के आकार का होता है अर्धगोला, ठीक है, समझ लीजिए एक कटोरा ही है और ये हमारा समझ लीजिए कोई बॉल है। चलिए इसका भी ये आर हो जाता है, इसका भी ये आर हो जाता है। सर्किल समझने की इसकी गलती मत करिएगा दोस्तों, सर्किल और गोले में बहुत का डिफरेंस है। चलिए अब हमारा ये अर्धगोला हो गया। अर्धगोला, अर्धगोले का वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ माने ये सर्किल छोड़ के, ठीक है दोस्तों, इसमें दो क्षेत्रफल हो जाते हैं लेकिन इसमें एक ही क्षेत्रफल हो जाता है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा दोस्तों, आ, गोले का आधा कर दीजिए, टू पाई आर स्क्वायर, कोई दिक्कत दोस्तों। और इसमें क्या होगा, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्धगोले का संपूर्ण क्षेत्रफल क्या हो जाएगा दोस्तों, संपूर्ण मतलब ये जुटेगा ना दोस्तों, देखिए यहाँ पे संपूर्ण मतलब आपको इसमें ये वक्र पृष्ठ में एक सर्किल है, यहाँ पे आप देख रही है गोले कटोरे का जो मुंह है वो सर्किल के आकार का है, तो ये जुट गया तो मतलब क्या हो गया, थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है दोस्तों। वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालने के लिए बोला जाएगा अर्धगोले में टू पाई आर स्क्वायर और संपूर्ण पृष्ठ का बोला जाएगा तो थ्री पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब गोले का, अर्धगोले का आयतन पूछ लिया जाएगा दोस्तों, ये मैं कोमा कोमा दे रहा हूँ मतलब समझ जाइएगा। अर्धगोले का आयतन, आयतन क्या है, संपूर्ण, संपूर्ण गोले का जो आयतन होता है फोर बटा थ्री पाई आर क्यूब, तो अर्ध गोले का जो आयतन हो जाएगा दोस्तों वो हमारा क्या हो जाएगा, अर्ध गोले का जो हमारा आयतन हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों। चलिए लाइट की थोड़ी समस्या आ रही है दोस्तों, लेकिन नहीं होगी। तो अर्ध गोले का जो हमारा यहाँ पे आयतन हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा दोस्तों, आप लोग समझ रहे हैं। अर्ध गोले का जो हमारा आयतन हो जाता है वो क्या हो जाएगा, इसमें दो से भाग दे देंगे तो दो बट्टा थ्री और पाई आर क्यू, ठीक है दोस्तों। इस तरह से हमारा क्या हो जाएगा, अर्ध गोले का आयतन हमारा निकल आएगा, ठीक है दोस्तों। मुझे नहीं लगता आप लोगों को कोई दिक्कत होने वाली है, फ्रेश दिख रहा है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, लाइट थोड़ी चली गई है दोस्तों, लेकिन चलिए आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, स्पष्ट तो दिख ही रहा है। अब चलिए दोस्तों इसका हम यूज करना आप लोगों को बताते हैं, ठीक है। अभी तो मैंने आप लोगों को फॉर्मूला बता दिया, अब जो है अब कुछ क्वेश्चन बना लेते हैं।
चलिए क्वेश्चन हम सोल्व करते हैं। चलिए क्वेश्चन ये है हमारा, ये कोई गोला है, ठीक है दोस्तों। गोले का जो हमारा क्या दिया गया है, गोले का गोले का आयतन हमारा दे दिया गया है दोस्तों कितना, गोले का हमारा आयतन दोस्तों कितना दे दिया गया, अट्ठासी सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो हमको क्या निकालना है दोस्तों, हमको गोले का त्रिज्या निकालना है, आर का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो आर कैसे निकालेंगे, गोले का हमको आयतन पता है दोस्तों क्या होता है, फोर बटा थ्री पाई आर क्यूब, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अट्ठासी और तो आर आर निकालना है तो हमको आर क्यू ले लिए, ठीक है दोस्तों। तो आर क्यू ले लिए तो ये सारा जितना है ये इसके बट्टे में आ जाएगा, फोर बटा थ्री हाँ इंटू पाई, चार से ये हमारा कट रहा है दोस्तों, देखिए चार दूनी आठ और चार दूनी आठ, चलिए कट गया हमारा, तो मतलब बाईस बट्टा बाईस बट्टा दोस्तों पाई का वैल्यू क्या होता है, बाईस बट्टा सात होता है, चलिए रख दिया मैंने, और थ्री तो, और ये जो अच्छा फोर बटा थ्री तो फॉर्मूला है, थ्री हमारा क्या है ऊपर चला गया, ठीक है। ये बाईस से बाईस बाईस कट गया, अब हमारा जो है ये सात या इक्कीस आ गया दोस्तों, सात ऊपर जाएगा तो ये इक्कीस आ जाएगा, कोई दिक्कत दोस्तों मुझे नहीं लगता आप लोगों को कोई दिक्कत है। तो आर निकाल लिए दोस्तों, आर हटेगा तो इस तरफ क्यूब आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा ये आर बराबर इतना आंसर चला है, कोई दिक्कत दोस्तों मुझे नहीं लगता आप लोगों को कोई परेशानी हो रही होगी। इसी तरह दोस्तों हम जो है इसी तरह जो है दो दो क्वेश्चन मैं आज आप लोगों को करवा देता हूँ, ठीक है दोस्तों। इसी तरह जो है दोस्तों अर्ध गोले का अर्ध गोले का आयतन दे दिया रहेगा दोस्तों कितना, अर्ध गोले का आयतन दे दिया रहेगा दोस्तों 178 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है दोस्तों। सॉरी आप ध्यान रखेंगे, हाँ कभी भी आयतन दे दिया रहेगा दोस्तों तो वो क्यूब में होगा, ठीक है। ये अर्ध गोले का है, इसका जो आयतन दे दिया गया दोस्तों वो कितना है दोस्तों, आयतन दे दिया 178 सेंटीमीटर की। तो आप लोगों को पता होगा दोस्तों गोले का जो आयतन होता है वो क्या होता है, टू बटा थ्री पाई आर क्यूब. तो फॉर्मूला लिख दिया मैंने। अब हमको आर क्यू निकालना है तो 178 ये सारा जो है इससे डिवाइड हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। रूट में आ रहा है इससे आप घबराइए मत, ठीक है दोस्तों। ये तो समझाने के लिए दोस्तों क्या है, मैं आपको बेसिक क्लियर करना चाह रहा हूँ किस तरह से आप निकालेंगे क्वेश्चन को, किस तरह से डील करेंगे, ये तो मैं खुद से बना के दे रहा हूँ दोस्तों। लेकिन क्वेश्चन जो आएंगे वो रूट में नहीं आएंगे, वो आपको बना के दिया इस तरह से दिया रहेगा तो रूट वूट सब हट जाता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए टू बट्टा थ्री और पाई, पाई का वैल्यू है बाईस बट्टा सात, ये इस तरफ मैंने किया दोस्तों आर क्यू निकालने के लिए, तो ये एक सौ अठहत्तर को सबसे डिवाइड कर दिया। चलिए तो अब क्या हमारा कटने वाला है देखेंगे दोस्तों, एक सौ अठहत्तर है, कटने वाला है दोस्तों तो काट देंगे। चलिए हमारे ये बाईस से शायद कट जाएगा, तो चलिए हम पहले ग्यारह से काटते हैं, तो ग्यारह से नहीं कट रहा है दोस्तों, चलिए हम चार से काटते हैं, दो से काट लेते हैं। तो चलिए ग्यारह ये दो से कट गया, ठीक है दोस्तों, अ, दो से काट लेते हैं पहले, दो अट्ठे सोलह, ठीक है दोस्तों, एक दो नौ अठारह, ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत। चलिए दो से काटे तो कितना आ गया दोस्तों, दो ये सात है, दो अट्ठे आठ दूनी सोलह, एक दो नौ अठारह, ये सही है, ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ये देख रहे हैं तीन से कट रहा है तो नहीं कट रहा है, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। चलिए तो एटी नाइन और ये सात तिया इक्कीस, इक्कीस ऊपर चला गया, कोई दिक्कत दोस्तों, ये हमारा सात तिया इक्कीस ऊपर जाएगा और बटे में कितना होगा दोस्तों, ग्यारह दूनी बाईस, ठीक है दोस्तों। आप लोग इसको ऐसे कर लीजिए, गुना करके आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। आर बराबर क्या निकलेगा दोस्तों, आर बराबर ये क्यूब है तो क्यूब हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, इतने गुने इक्कीस बटा बाईस, ये हमारा आंसर सेंटीमीटर में आ जाएगा। कोई दिक्कत दोस्तों, मुझे नहीं लगता आप लोगों को कोई परेशानी हो रही है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को आज की जो ये वीडियो पर आई होगी ये पसंद आई होगी, ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों मैंने जो है जितना भी फॉर्मूला आप लोगों को बताया था उसको यूज करना बताया मैंने आप लोगों को, ठीक है दोस्तों। अगले क्लास में दोस्तों हम जो है अगले क्लास में हम इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और करेंगे दोस्तों। अगर कोई फॉर्मूला यूज़ करने में किसी को फॉर दिक्कत हो रही है तो वो आप मुझे बता सकते हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही, बने रहिए मेरे चैनल पे इस तरह की वीडियो के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।